साथियों, Natural Gas के साथ साथ इस क्षेत्र में LPG गैस के इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए लगातार काम चल रहा है। ये इसलिए जरूरी है क्योंकि पूर्वी भारत में Ujjwala Yojana के बाद LPG गैस की कवरेज काफी अधिक बढ़ गई है, जिससे डिमांड भी बढ़ी है। Ujjwala Yojana के तहत पश्चिम बंगाल में करीब करीब 90 लाख बहनों बेटियों को मुफ्त गैस कनेक्शन मिला है। इनमें से भी 36 लाख से ज्यादा एसटी और एससी वर्ग की महिलाएं हैं। वर्ष 2014 में पश्चिम बंगाल में LPG गैस की कवरेज सिर्फ 41% थी। हमारी सरकार के लगातार प्रयास से अब बंगाल में LPG गैस की कवरेज 99% से ज्यादा हो गई है। कहां 41 और कहां 99 से भी ज्यादा। इस बजट में तो देश में Ujjwala Yojana के तहत 1 करोड़ और मुफ्त गैस कनेक्शन गरीबों को देने का प्रावधान किया गया है। इस बढ़ती डिमांड को पूरा करने में Haldia में बनाए LPG इंपोर्ट टर्मिनल बहुत अहम भूमिका निभाएगा। पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, यूपी और नॉर्थ ईस्ट के करोड़ों परिवारों को इससे सुविधा मिलेगी। इस सेक्टर से 2 करोड़ से ज्यादा लोगों को गैस सप्लाई मिलेगी। इनमें से करीब 1 करोड़ Ujjwala Yojana के ही लाभार्थी होंगे। साथ ही इससे सैकड़ों रोजगार यहां के नौजवानों को मिलेंगे। साथियों, clean fuel, clean fuel को लेकर अपनी प्रतिबद्धता को पूरा करने के लिए आज यहां B S six, B S six fuel बनाने वाले प्लांट की कैपेसिटी को बढ़ाने का काम भी शुरू किया गया है। Haldia Refinery में ये दूसरी कैटालिटिक डी वैक्सिंग यूनिट जब तैयार हो जाएगी तो लूब बेस्ड ऑयल्स के लिए विदेशों पर हमारी निर्भरता कम हो जाएगी। इससे हर साल देश के करोड़ों रुपया बचेंगे। बल्कि आज हम उस स्थिति की तरफ बढ़ रहे हैं जब एक्सपोर्ट की कैपेसिटी तैयार कर सके।